नमस्क्राइब दोस्तों आपके अपने YouTube चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों आज Q&A सेशन है जहांपे मैं आपके कुछ चुनिंदा सवालों के जवाब दूँगा अगर आप इससे पहले जो Q&A सेशन मैंने अपने YouTube चैनल पर अपलोड किया अगर वो सब देखना चाहते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पर दिखाएगे प्लेइलिस्ट ऑप्शन को क्लिक करिए और जब आप प्लेइलिस्ट के अंदर जाएंगे तो वहां पर आपको एक Q&A करके प्लेइलिस्ट मिलेगी मैं एक जो सबसे ज़ाधा Q&A मुझसे पूछा गया पिछले 10 दिनों में कि जो टेलिग्राम चैनल के उपर मैं अपनी एक वाच लिस्ट अपलोड करता था तो या शेयर करता था तो वह मैंने बन क्यों कर दी तो दोस्तों इसका जवाब यह है कि पिछले कुछ दिनों से मै मैं एक नई स्ट्राइजी की उपर काम कर रहा हूं जहां पर मैं किसी वाच लिस्ट के साथ ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं करता सुबह तो जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुगा हूं कि मैं सिर्फ निफ्टी फिफ्टी स्टॉक्स में ट्रेड करता हूं तो अगर जब स रेट करना है किस समय मुझे एकजिट करना है यह सब मैं जब मार्किट ओपन होने के बाद लगभग 10 वजे के बाद यह डिसाइट करना शुरू करता हूं और वो भी सिर्फ चार्ट को देखके तो यह स्ट्राटेजी मैं आपसे अपने आने वाले एक वीडियो में शेयर कर आँ तो अभी जो शुरुआती रिजल्ट से हो काफी अच्छे हैं और मुझे उसमें काफी सफलता उसमें मिल रही है उस स्ट्राटेजी को फॉलो करके पर एक कोई भी स्ट्राटेजी को इंप्लिमेंट करने से पहले उसकी बैक टेस्टिंग बहुत जरूरी है तो वो बैक चलते हैं आज के Q&A सेशन के उपर और सबसे पहला सवाल है मिस्टर संदीप का इन्होंने मुझसे पूछा है कि प्लीज टेल मी आबाउट वॉल्यूम इन स्टॉक इस इंक्रीजिंग वॉल्यूम इस इन बाई साइड और इस इन सेल साइड हाव तो इडेंटिफाई और इ उसकी सायता से आप कैसे ट्रेट कर सकते हैं वह भी मैंने आपको बताया था और एक मैंने ट्रेडिट वैल्यू के ऊपर भी वीडियो अप्लोड किया था जहां पर मैंने आपको बताया था कि आप वॉल्यूम से जाधा ट्रेडिट वैल्यू को जाधा इंपॉर्टेंस दें तो यहाँ पर जो इनका दूसरा पार्ट है question का कि increasing volume is in buy side और is in sell side how to identify तो यह आप stock price से find out कर सकते हैं अगर आपकी volume increase हो रही है तो आप stock price में देखे क्या moment हो रही है stock price बढ़ रहा है कम हो रहा है यहाँ पर मैं एक महत्वपून बात बताना चाहूंगा कि जो एक immediate reaction होता है आप उसमें मच जाहिए थोड़ा सा settle down होने दीजे क्योंकि मैंने normally देखा है कि जब volume increase होती है तो एकदम कई बार stock price increase हो जाता पर उसके बाद वो एकदम नीचे आ जाता है stock price तो उसका actual impact क्या हो सकत है पीछे कोई bulk deal हो रही हो कोई पीछे कोई bulk में buy कर रहा हो कोई mutual fund निवेश कर रहा हो या FIIs buy कर रहे हो मतलब यह हम कुछ पता नहीं लगा सकते कि volume किसले increase हो रही है तो आप जब volume increase हो तो मैं personally अगर आपने already trade लिया हुआ है तो आप उसके अंदर continue रखे लेकिन जब volume increase हो immediate reaction से नहीं पता लगेगा थोड़ा इंतजार करिए एक या दो candles 15 minute की complete होने दीजिए उसके बाद आपको actually में पता लगेगा कि यह volume spike हुआ था इसका impact positive है stock price पे या negative है तो यह जब increase हो रही हो थे volume उस समय बिलकुल exactly पता लगाना मेरे ख्याल से मुश्किल है तो आप यह इस आपने तीसरा जो सवाल पूछा है कि how to trade with the help of volume तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं volume का कोई बहुत बड़ा fan नहीं हूँ मैं सिफ traded value check करता हूँ और volume के उपर मैंने काफी short किया काफी analysis किया मैंने find out करनी कोशिश की कि कैसे इसको हम use कर सकते हैं अपनी trading में intraday में पर unfortunately मुझे इसका कोई ऐसा मतलब सटी किया सही जवाब नहीं मिल पाया तो मैं personally खुद volume को refer नहीं करता आपनी intraday trading में हां मैं traded value को ज़रूर कभी कभी refer करता हूँ पर मैं volume को trading के लिए इस्तमाल नहीं करता हूँ तो यह चलते हैं question number 2 पे यह सवाल पूछा है Mr. Gautam Chakravarti ने उन intraday trade other way you are telling volatility index is negative for retailer can you please explain देखें दोस्तों यहां क्या है कि जो आपकी volatility होती है और जो आपका stock price होता है यह एक तरीके का trade-off होता है अगर मैं retail निवेशक हूँ अगर मैं उसी दिशा में trade ले रहा हूँ जिस दिशा में volatility मुझे help कर रही है मान लीजे एक stock है जिसके अंदर ब price increase हो रहा है तब तो मैं बहुत खुश होंगा और मुझे काफी मुनाफ़ा हो रहा होगा लेकिन यहां पर जो इन्होंने मुझसे question पूछनी कोशिश किया वो यह के negative cure होता है यह retail निवेशक के लिए वो negative इसलिए होता है कि अगर मान लिजे आपने highly volatile stock में trade लिया और unfortunately वो stock विपरीद दिशा में move करना शुरू कर देता है तो जब तक आपको संभलने का मौका मिलेगा तब तक आपका stop loss हीट हो चुका होगा या आपको काफी बड़ा नुकसान हो चुका होगा तो volatility intraday के हिसाब से सही भी है सही तब है जब आप उसी दिशा में trade ले रहे हैं और उ एक तरीकिका trade-off होता है आपको इसके अंदर एक balance करना पड़ेगा कि आप जादा risk लेना चाहते हैं तो आप बहुत जादा highly volatile stocks select करिए अगर आप कम risk लेना चाहते हैं तो जिन stocks में medium volatility आप उनको select करिए और अगर आप एक conservative निवेशक है तो आप low volatility stocks को select कर सकते हैं तो मुझ है कि can you do a video on Ichimoku clouds तो दोस्तों यह request मुझे काफी दर्शकों से मिली है कि मैं एक Ichimoku clouds के उपर video बनाओ पर मैं personally आपको बताना चाहूँगा कि मैं बहुत बड़ा fan नहीं हूँ Ichimoku clouds का इसके उपर मैंने काफी testing की थी back testing की strategy बनाने ही कोशिश की और उसको combination indicators के साथ उनके साथ भी यूज करने ही कोशिश की पर somehow मुझे ऐसा लगता है कि Ichimoku clouds जो है वो आपकी जब market बहुत कम volatile होती है या जब sideways में market होती है market में ज्यादा movement नहीं होती तब वो आपको ज्यादा बहतर result देते है ना कि जब market बहुत जादा volatile होती है और Ichimoku clouds का जो basic principle है वो moving average की उपर ही है तो यह सिर्फ एक मतलब एक तरीके से कह लिए कि marketing gimmick होता है अलग लग indicators आपको उसका basic या fundamental समझना बहुत जो हुरी है अब काफी जगा लोग जो निवेशक है वो यूज करते है moving average ballinger bands और Ichimoku clouds अब मुझे वहाँ यह नहीं समझ में आता कि ऐसा क्यों क्योंकि तीनों का basic principle ह है वो moving average है तो अगर आपने एक moving average का indicator यूज कर लिया जाए वो कोई भी हो मानलेजे मैंने जैसे आप पहले जो अपने पिछले हफते कुछ वीडियो में आपको moving average के बारे में बताया था तो अगर मैं moving average का इस्तमाल कर रहा हूं तो मुझे हो सकता है कि ballinger bands या Ichimoku clouds की जुर उसके उपर research कर चुका हूं पर मुझे ऐसा कुछ उसमें लगता नहीं कि आप उसको बहुत reliable तरीके से use कर सकते हैं तो मैं personally उसका fan नहीं हो मैं यहां पर आपको यह नहीं कहरा कि आप भी मत करिये कोई एक strategy किसी एक निवेशक के लिए या trader के लिए काम करती है हो सकता दूस निवेशक के लिए काम ना करें तो मैं आपको बिल्कुल भी नहीं खेरा कि इची मो को clouds जो है आप मत इस्तमाल करिये ऐसा बिल्कुल भी नहीं है पर मैं आपनो personal आपको मैंने जैसा कर बता है कि मैं इची मो को clouds का fan नहीं हो इसलिए मैं उसके ओपर जादा अभी कोई research नही चाहिए या नहीं तो इसका जवाब जैसे कि मैं अपने ट्रेड़िट वैल्यू वाले वीडियो में भी दे चुका हूं कि आप वाल्यूम की जगा ट्रेड़िट वैल्यू चेक करिए अब आपके सवाल का जवाब हाँ या ना दोनों हो सकता है वाल्यूम कम किसलिए है तो कम-कम अगर मान लिजे एक stock है जिसकी value से 50 रुपए है 100 रुपए है या 200 रुपए है तो obviously वहाँ उस stock में volume जाधा होगी compared to कोई एक दूसरा stock जिसकी value 1000 रुपए या 1500 रुपए का वो stock है तो यहाँ पर volume की जगा आप traded value को check करिए और अगर आपको लग रहा है कि traded value कम हो रही ह या उसके अंदर वो traded value जो एक long term average से काफी नीचे चल रही है तो इसका सीधा साथा मतलब यह होता है कि निवेशको का stock में कोई interest नहीं है और ऐसे stock के अंदर अगर आप एक लंबे समय के लिए निवेश करना चाहते हैं तो मेरी हिसाब से वो एक सही निर्ण है personally मुझे ऐसा लगता है नहीं होगा क्योंकि अगर निवेशको का उसमें interest नहीं है तो stock में कुछ ज्यादा moment होगी नहीं और वो stock जो है एक side way या एक काफी कम returns आपको लंबी अवदी के दोरान देगा तो हमेशा उनी stocks में निवेश करना चाहिए जहां पर जैसा कि मैं आपको पता चुका हूँ FII का जिन stocks में interest है या DII का या mutual funds इन सब का जिन stocks में interest है आप उनी stock में निवेश करेंगे तो आपको ज़्यादा भ नहीं पूची पर यह बहुत important query है और इसके उपर में काफी research भी कर चुका है और इनका जो conclusion हो काफी सटीक है इसका मैं कारेंट बताऊंगा कि यह ऐसा क्यूं होता है तो उन्होंने पूचा है कि why do returns on mutual funds decrease every year for example if you check a fund's performance the first and second year is mostly good but after third and fourth year the percentage keeps falling I am saying on basis of charts in इन्होंने एक website यहां पे mention किया जो इन्होंने fund की performance इस website पे check किया है तो please explain देखें यहां यह जो जिन funds की आप बात कर रही है या जिन funds को आप compare कर रही है आप देखेंगे कि जब यह आप इनकी comparison करते हैं इन funds की performance को दूसरे funds के साथ एक category के अंदर तो जिन funds की performance drop हो रही है या जिनकी जो returns है वो decrease increase हो रहे हैं जो कि इनका basic सवाल है वो यह वह वाले funds हैं जिनका asset under management या जिनका जो पैसा है जो उस fund के अंदर उस mutual fund के अंदर जो निवेश हो रहा है निवेश को का वो बढ़ता जा रहा है तो जब निवेशक उस fund के अंदर जादा पैसा निवेश करते हैं तो जब AUM increase होता तो fund की performance नॉर्मली खराब होनी शुरू हो जाती है, मैं यहां funds का नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन कुछ आप बहुत बड़े funds देखेंगे, वो पहले जब वो medium funds होते थे, medium size के funds होते थे, या small size के होते थे, तब वो बहुत अच्छा perform करते थे, लेकिन जब वो large बन गे लार्ज मतलब यह नहीं large gap की बात नहीं कर रहा है, मतलब जब वो उनके अंदर जो AUM है, जो निवेश को का पैसा है, वो एकदम वो size में large हो गए, तो उस case में क्या है, कि उस fund की performance पे impact होता है, अब impact क्यों होता है, इसके पीछे कारण है, इसके पीछे कारण यह है कि जगर और रुपे, 1000 रुपे हो जाती है, तो मेरे पास थोड़ी opportunities कम हो जाएंगे, क्योंकि अब मैं ज्यादा पैसा तो मैं सोचूँगा कि कहां कहां पैसा लगाँ, जब वो 1000 के 10,000 हो जाएंगे, तो और opportunities कम हो जाएंगी, 10,000 का 1,00,000 हो जाएगा, तो शायद मुझे काफी दिक जो हो जाता है, क्योंकि fund manager को ऐसे cases में समझ नहीं आता कि मैं अब ये पैसा कहां निवेश करूँ, तो यहाँ पे अगर मुझे एक short में इस query का answer देना है, तो उसका answer यह है, कि जैसे जैसे fund का size increase होता जाता है, वैसे वैसे fund जो manager होता है, उसके लिए जो opportunities होती है, जो अच् कि अच्छी opportunities अगर market में सिर्फ 10 हैं, और अगर आपके पास कम पैसा है, तो आप वो सारी opportunities टैप करें, लेकिन जैसे जैसे आप का अगर पैसा आपका निवेश भड़ता जा रहा है, तो आप सारे पैसे उन्ही opportunities में नहीं लगा सकते, तब आप और opportunities की तलाश करेंगे, और यहाँ पर गलती होने के chance ज्यादा होते हैं, तो जो fund होते हैं, जो normally mid-size fund होते हैं, जिनका size अभी बड़ा नहीं है, या AUM जिनका अभी ज्यादा नहीं है, वो normally अच्छा perform करते हैं, जो छोटे funds होते हैं, वो ज्यादा अच्छा perform करते हैं, compared to जो बहुत बड़े size में funds होते है जिनके पास बहुत जादा पैसा होता है वो फंड्स थोड़ा कम बहतर परफॉर्म करते हैं तो इसलिए आप जिन फंड्स की बात कर रहे हैं अगर आप एक कोई अच्छा फंड उठाएंगे जो आज फाइव स्टार फंड है तो इसलिए ऐसा होता है कि वह नॉर्मली फोर स्टार त्री स्टार बन जाता है कुछ समयबार उसके फीचे कारें यह होता है जो फाइव स्टार फंड है उसमें निवेशकों का काफी जादा इंट्रस्ट आता है लोग अपना पैसा उसमें डालना शुरू कर देते हैं तो अभी तो वो अच्छी performance दे रहा है, शायद वो पहले दूसरे साल में है, जब आप उसको track कर रहे हैं, जिस साल को आप track कर रहे हैं, लेकिन जब ज़्यादा निवेशक उसमें पैसा डालना शुरू करेंगे, तो फिर वो उसकी performance गिरनी शुरू हो जाती है, क्योंकि जब वो fund का size ब निवेश कर रहा हूँ अगर mutual funds में, तो मैंने जैसे अपने इस वीडियो में भी बताया था, जो ये best mutual fund ranking वाला वीडियो है, कि आप regular interval पे अपने fund की performance को evaluate करते रहें, और अगर आप equity link mutual funds में आप निवेश कर रहे हैं, जो equity base हैं, तो उसमें एक साल बाद आपका capital gain zero होता है long term capital gain शुनने होता है, तो आप एक साल बाद उसके अंदर पैसा निकाल लें, अगर वो fund ठीक से perform नहीं कर रहा है, और किसी नए fund की तलाश करें, जो अब अच्छा perform कर रहा है, तो उससे जो ये समझ्या, इन्होंने इस query में बताई है, वो समझ्या खतम हो जाएगी, और अच्छे fund में आपका निवेश रहेगा, अगर आप अपने जो mutual fund investment है, उसको regular interval पे आप evaluate करते रहेंगे, और अपने funds को जो है rotate करते रहेंगे, अपने निवेश पो जो rotate करते रहेंगे, और हमेशा एक या देट साल बाद आप फिर से check करिए कि कौन सा fund इस समय अच्छा perform कर कर रहा, वहां से पैसा निकाल के, आप एक दूसरा जो एक fund बहुत अच्छा perform कर रहा है, उसमें आप पैसा डालिए, ताके आप को एक अच्छे returns मिल सकें compare to market average, दोस्तों मुझे उमीद है कि आज का ये Q&A session आपको पसंद आया होगा, अगर आप इसी तरीके से चाते हैं कि आपका सवाल भी Q&A session में शामिल हो, तो आप नीचे दिएगे comment section में अपना सवाल post कर सकते हैं, और ये वीडियो अगर यदि आपको पसंद आया, तो आप नीचे दिएगे like icon पर भी ज़रूर क्लिक करें, इसी तरह जानकारी सिभरपूर और ज्यानवर्दक वीडियो देख पाएंगे, दोस्तों इस वीडियो का एक disclaimer भी है, जो कि इस वीडियो के शुरुआत में दिखाये गया है, मैं आपसे अनुरूत करूँगा कि आप उस disclaimer को ज़ूर पढ़ें, और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,